हेलो बच्चों, मैं Deepa Verma Abhipsa education for excellence के इस करियर पाथ सीरीज़ में आप सभी का स्वागत करती हूँ। जैसे कि बच्चों, हमने अपनी करियर पाथ सीरीज़ चालू किया है जिसमें हम different career options, different stream और उससे रिलेटेड कोर्सेज के बारे में बात करते हुए चल रहे हैं। तो बच्चों, मैंने पिछले लेक्चर, पिछले वीडियोस में क्या बताया था आपको, मैथमेटिक्स से संबंधित क्या कोर्सेज बताए थे, क्या क्या करियर ऑप्शंस हो सकते थे बताए थे। तो आज हम बात करेंगे किसके बारे में, बायोलॉजी के बारे में, कि बायोलॉजी फील्ड से पर्टिकुलर कौन-कौन से फील्ड होंगे और अगर हम एक फील्ड की बात करें तो उससे कितने टाइप के कोर्सेज हो सकते हैं, है ना। तो ये जैसे मैंने कहा ना, छप्पन भोग आपके पास है, किसी एक चीज़ पे नहीं है। तो चाहे आप इलेवेंथ में हो, ट्वेल्थ में हो या ट्वेल्थ पास कर चुके हो, आपको कहीं ना कहीं यहाँ इससे रिलेटेड कई चीज़ें अगर बायोलॉजी से हैं तो आपको चीज़ें क्लियर होंगी, ठीक है। तो चलिए आज बायोलॉजी के बारे में बात करते हैं। तो देखो, बायोलॉजी की बात की जाए तो बायोलॉजी के अगर डिफरेंट हमने मेन स्ट्रीम की बात की जाए, मेन स्ट्रीम क्या होता है कि पर्टिकुलर उसी फील्ड वाला उसमें जा सकता है, है ना। और अप्लाइड फील्ड क्या होता है कि आप किसी भी जैसे जैसे अगर अपने बायोलॉजी वाले हो तो आर्ट्स में जैसे जर्नलिज्म है क्या है वो अप्लाइड में होता है, तो आप बायोलॉजी वाले हो, मैथ्स वाले हो, कॉमर्स वाले हो, आप जर्नलिज्म कोर्स में जा सकते हो। ये होता है हमारा अप्लाइड। अभी हम बात कर रहे हैं मेन। तो बायोलॉजी से संबंधित देखोगे तो पहला होता है research, bio science, health science and agriculture. ये चार मेन विंग्स हैं बायोलॉजी के, जो पर्टिकुलर बायोलॉजी फील्ड से या साइंस स्ट्रीम से बोला जाए। साइंस स्ट्रीम से क्यों बोल रही हूँ, क्योंकि जब आप AGRICULTURE में जाएंगे ना बच्चे, तो वहाँ पे AGRICULTURE में सिर्फ बायोलॉजी नहीं होता, मैथ्स बैकग्राउंड वाले भी इंक्लूड होते हैं, है ना। तो हमें इन चीज़ों को आज समझना है, ठीक। तो आज मैं किस फील्ड के बारे में बात करने वाली हूँ, टोटली AGRICULTURE। AGRICULTURE को हमको सोचते हैं बहुत छोटा सा फील्ड है, है ना, कुछ ही चीज़ें होंगी। हम छत्तीसगढ़िया हरन भैया, हमार तो पूरा जीवन बादर खेती खलिहान में निकल जाते। हमारे बाप, हमारे पिताजी लोग सब लोग क्या है, पूरे खेती वाले हैं, है ना। तो क्यों ना उसके बारे में हम बात करें कि भाई खेती कैसे हो सकती है, उसको कैसे इम्प्रूव किया जा सकता है। सरकार भी डिफरेंट टाइप की खेती के लिए योजना चला रही है, तो क्यों ना हम उसमें जाएँ कि खेती लगे से हमारे पापा मन करत हवे, दादा मन के जमाना से ले आते खेती हमर, ओमे कैसे प्रोडक्टिविटी बढ़ा जा सके, किन किन टाइप के हमन ओमे काम कर सकथन। हो सकते हमन ला खेती में का, खेती काम करना इतना ज़्यादा खेती है कि हमन ला आगे खेती में काम करना, तो कौन है उही में साइंटिस्ट बन जान, उही में कुछ नया करके दिखा सकन, उही में डिप्लोमा कोर्स कर लेन, उही में कोर्स ऐसा कुछ भी कोर्स कोर्स कर सकन, उही में ग्रेजुएशन ले लेन, उही में स्पेशलाइजेशन ले लेन। तो हमन का करथन, हमन पहली बात करथन आज AGRICULTURE के बारे में, है ना। तो AGRICULTURE को अगर देखो तो वो एक ऐसा यूनिट होता है जो क्या है, हमारे छत्तीसगढ़ में सबसे ज़्यादा AGRICULTURE है। हमारे जो प्राइमरी सेक्टर है AGRICULTURE के अंदर आता है। और छत्तीसगढ़ में सबसे ज़्यादा अगर इकोनॉमिकल सेक्टर देखें जो सबसे ज़्यादा हमारा सर्व करता है वो कौन सा होता है, AGRICULTURE सेक्टर। तो हम लोग जब पूरे ज़मीन से जुड़े हुए लोग हैं छत्तीसगढ़ में और AGRICULTURE ही हमारा मेन पेशा है, तो अगर हम उसी में अपना करियर क्यों नहीं ढूंढ लेते। तो चलो मैं आज आपको करियर से, AGRICULTURE से रिलेटेड CAREER OPTION, कोर्सेज और कॉलेजेस बताती हूँ, ठीक। तो देखो, अगर आप कृषि के क्षेत्र में जाना चाहते हैं तो पहला है कि आपको केमिस्ट्री और फिजिक्स, है ना, केमिस्ट्री फिजिक्स कंपलसरी है, तो या तो आप बायो से हो सकते हैं या तो मैथमेटिक्स, या पर्टिकुलर कुछ स्कूल्स में AGRICULTURE एक अलग स्ट्रीम होता है तो आप उस फील्ड से हो सकते हो। अब इसके लिए दो टाइप के एग्जाम होते हैं, क्योंकि कॉलेजेस के दो हैं, या तो एक सेंट्रल लेवल पे होता है या तो स्टेट लेवल पे। तो जब आप इस सेंट्रल लेवल पे जाते हैं तो आपको एग्जाम देना होता है भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद की अखिल भारतीय प्रवेश परीक्षा, वही स्टेट लेवल पे प्री AGRICULTURE प्रवेश परीक्षा PAT आपको ये देना होता है। आफ्टर ट्वेल्थ ये क्या होता है, कॉम्पिटेटिव एग्जाम होता है जो जनरली मई से जून के बीच होता है। और क्या है, इसके बेसिस पे आपको सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हो या स्टेट यूनिवर्सिटीज़, वहाँ आपको एडमिशन दिए जाते हैं, ठीक है। तो देखो बायोलॉजी फील्ड से हो तो अगर आपको AGRICULTURE Field में जाना है तो दो मेन एग्जाम, नेशनल लेवल पे क्या है ए आई डबल ई ए, ठीक है, और स्टेट लेवल पे PAT एग्जाम देना होता है, ठीक है। तो ए आई डबल ई का क्या होता है, all India entrance examination for admission, ये पर्टिकुलर AGRICULTURE Field के लिए होता है, जहां डिफरेंट, अ, स्टेट, अ, स्टेट में जितने भी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ है वो उनके लिए एग्जाम होता है, ठीक है। अब इसको एग्जाम कौन कंडक्ट कराता है भाई, Indian council of AGRICULTURE research ICAR. ICAR के द्वारा क्या होता है, इसका एग्जामिनेशन लिया जाता है नेशनल टेस्ट एजेंसी के द्वारा, और इसके थ्रू डिफरेंट कॉलेजेस जो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ है उसमें एडमिशन दी जाती है, ठीक। अब ये बात हो गई हमारे नेशनल लेवल पे। अब बात करते हैं हम स्टेट लेवल पे, ठीक है। तो स्टेट लेवल की बात की जाए AGRICULTURE Field से तो तीन मेन एग्जाम होते हैं, ठीक है। पहला होता है PAT, BSc in AGRICULTURE, horticulture, उद्यानिकी के पाठ्यक्रम में प्रवेश हेतु प्री AGRICULTURE परीक्षा। दूसरा है कृषि इंजीनियरिंग, डेयरी टेक्नोलॉजी में बीटेक के लिए क्या होता है PET एग्जाम। और थर्ड पशु चिकित्सा मत्स्य विज्ञान के स्नातक पाठ्यक्रम हेतु प्री वेटरनरी परीक्षा PVT होता है, ठीक है। हम लोग क्या है खेत खलियान, गाय गाय गरवा वाले हरन है ना, हमारे यहाँ गाय गरवा भी बहुत है, मछली पालन भी हमारे यहाँ बहुत सारा डैम में होते और मुर्गी पालन भी। तो वो अगर आप मन लगते कि हमन भाई ये में बहुत अच्छा हन, ठीक है, कि वेटरनरी डॉक्टर बन सकथन, है ना, कारण कि गाय अगर हम ला खेती भी करना है तो गाय हमारे गौ माता मतलब भी सेवा करना है, या मत्स्य में पालन में जाना है ये भी, तो आप एमे का है अपन कोर्स ले सकते हो, है ना। तो एक डिप्लोमा भी कोर्स होते और एक बैचलर्स कोर्स भी होते, ठीक है। चलो आगे के बारे में बात करते हैं। अगर आप बायोलॉजी फील्ड से हो और आपको क्या है AGRICULTURE में जाना है, ठीक है, तो इसके लिए कौन-कौन से कोर्सेज होंगे या कौन-कौन से फील्ड होते हैं पर्टिकुलर बायोलॉजी वालों के लिए AGRICULTURE में। AGRICULTURE साइंस, ये सब बीएससी कोर्सेज होंगी जो चार वर्षों के होते हैं। नॉर्मल अगर बीएससी जाते हैं तो वो तीन वर्षों का होता है, लेकिन यहाँ पे जो बीएससी होंगे वो चार वर्षों के होंगे, ठीक है। AGRICULTURE science, horticulture science, forestry science, home science और सिल्क साइंस, ये पांच ऐसे फील्ड हैं AGRICULTURE के जिसके लिए आपको क्या है बायोलॉजी फील्ड से होना बहुत ज़रूरी है। और ये पांच डिफरेंट, हमको क्या लगता है AGRICULTURE ही तो करना है, AGRICULTURE के अंदर भी ये पांच कोर्सेज हैं जो अवेलेबल होते हैं, ठीक। अगर छत्तीसगढ़ की बात की जाए तो उसके लिए टेस्ट कौन सा होता है भाई, प्री AGRICULTURE टेस्ट PAT, ठीक है। और इसके फॉर्म आ चुके हैं, ये 26 मई से इसके फॉर्म भराने शुरू हो रहे हैं जो 16 जून तक भराए जाएंगे। और इसके संभावित एग्जाम है जो 2 जुलाई 2023 को होगा। तो जो बच्चे ट्वेल्थ इस साल पास किए हैं वो जाके इसका फॉर्म भर सकते हैं। अगर आप बायोलॉजी फील्ड से हो और आपको लगता है कि मुझे AGRICULTURE Field में जाना है तो आप क्या है ये एग्जाम का प्रिपरेशन कर सकते हो। इसमें जो आपके बेसिक्स होंगे फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी, इसी से संबंधित प्रश्न आएंगे, ठीक है। अगर छत्तीसगढ़ में बात करें तो इसकी एक यूनिवर्सिटी हमारे यहाँ है, कौन सी है भाई स्टेट की, वो है INDIRA GANDHI KRISHI VISHVAVIDYALAYraipur, ठीक है, IGKY, ठीक है, KV, ये क्या है हमारा कृषि विश्वविद्यालय है। और छत्तीसगढ़ में जितने भी कृषि विश्वविद्यालय हैं, कृषि महाविद्यालय हैं, वो क्या है इससे संबंधित है, ठीक है। अगर बात करूं इस कॉलेज, इस यूनिवर्सिटी के अंदर तो 49 कॉलेज है, जिसमें से 34 इससे एफिलेटेड हैं और क्या है, सॉरी 34 इसके गवर्निंग के अंदर है और 15 क्या है एफिलेटेड है, ठीक। और इस PAT एग्जाम को कौन लेता है छत्तीसगढ़ में, CG व्यापम के द्वारा एग्जाम होता है। अगर आपको इसकी जानकारी लेनी है कि PAT एग्जाम कैसे होते हैं, प्रीवियस इसके पेपर कैसे होते हैं, तो आप CG व्यापम के साइट पर जाके इसको डाउनलोड कर सकते हैं। और फॉर्म भराना शुरू हो चुका है 26 मई से, तो आप जाके फॉर्म फिलअप भी कर सकते हैं, ठीक। चलो आगे आते हैं। INDIRA GANDHI KRISHI VISHVAVIDYALAYraipur में ये 5 कोर्सेज ऑफर किए जाते हैं, ठीक है। पहला है BSc in AGRICULTURE, BSc in forestry, BSc in horticulture, BTech agriculture engineering and BTech in food technology. तो ये जो ऊपर के 3 हैं इसके लिए आपको बायोलॉजी फील्ड से होना ज़रूरी है, और ये नीचे के 2 हैं उसके लिए आपको क्या है मैथ्स फील्ड से होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। अगर आप देखो, अब आते हैं हम लोग मैथ्स वाले, मैथ्स वाले हो लेकिन लगता है एकदम टेक्नोलॉजी में नहीं जाना है, लेकिन AGRICULTURE में काम करना है, या आपको लगता है कि मेरे को अपने गांव की खेती को और इम्प्रूव करना है, तो आप क्या है अब मैथमेटिक्स बैकग्राउंड से होकर AGRICULTURE Field में जा सकते हो। तो इसमें क्या कर सकते हैं आप, AGRICULTURE engineering, dairy technology, food technology, agriculture marketing and biotechnology, ठीक है। देखो हमारे गाय गरवा बहुत होते हैं ना, तो ओला का बनी हम एक डेयरी प्रकार, जैसे अमूल जानते हो वो गुजरात की सबसे बड़ी डेयरी फर्म है, है ना, तो उसी प्रकार छत्तीसगढ़ के जैसे देवभोग है, है ना, तो उसी प्रकार डेयरी टेक्नोलॉजी में आप काम करके खुद का एक डेयरी यूनिट डाल सकते हो। अगर आपको लगता है कि आपके गांव के आसपास बहुत ज़्यादा पशु हैं, है ना, कैटल हैं, तो आप क्या कर सकते हो, या आप कहीं बाहर से आउटसोर्स करके क्या कर सकते हो, अच्छे ब्रीड की गाय ला सकते हो, भैंस ला सकते हो, उसको टेक्नोलॉजी के थ्रू अच्छे डेयरी प्रोडक्ट्स यूज़ कर बना सकते हो। तो क्या है आप अपने गांव के आसपास ही ज़मीन में डेयरी फार्म लगा सकते हो। तो बेटर है कि आप क्या करो डेयरी टेक्नोलॉजी से ले लो। अगर आप आपको फूड का बहुत शौक है या आपको अलग-अलग खानों में कुछ ना क्रिएटिविटी चाहिए, है ना, तो वो क्या होता है होम साइंस में आता है। लेकिन फूड टेक्नोलॉजी का मतलब क्या है कि दो बीजों को मिला के कुछ नया बनाना, या किसी चीज़ में संशोधित करना, या फूड के अंदर क्या-क्या न्यूट्रिशन है ये सब को करना। तो अगर आपको वो चीज़ सब अच्छा लगता है तो आप फूड टेक्नोलॉजी में जा सकते हो। तो ये जो मेन कोर्सेज हैं क्या है मैथमेटिक्स वालों के लिए होते हैं, ठीक। चलो आगे बढ़ते हैं।
अगर आपको बीटेक इन फूड टेक्नोलॉजी करना है तो इसके लिए INDIRA GANDHI KRISHI VISHVAVIDYALAYraipur से संबंधित कॉलेज कौन सा है? खाद्य प्रौद्योगिकी महाविद्यालय रायपुर में, ठीक है। ये 4 ईयर का डिग्री कोर्स होता है, ठीक। बीटेक इन कृषि अभियांत्रिकी, बीटेक सॉरी AGRICULTURE ENGINEERING की बात की जाए तो ये 4 वर्ष का कोर्स होता है, जिसमें इंदिरा कृषि विश्वविद्यालय संबंधित कॉलेज कौन कौन से हैं? स्वामी विवेकानंद कृषि अभियांत्रिकी एवं प्रौद्योगिकी महाविद्यालय अनुसंधान केंद्र रायपुर में और भवानी साव रामलाल साव मेमोरियल कृषि अभियांत्रिकी प्रौद्योगिकी महाविद्यालय मुंगेली में। तो रायपुर और मुंगेली में एक कॉलेज है जो इंदिरा गांधी कृषि विद्यालय से संबंधित है, जो क्या है बीटेक इन AGRICULTURE ENGINEERING कराते हैं। इसके अलावा एन आई टीज़, आई आई टीज़ में भी ये कोर्सेज होते हैं, लेकिन उसके लिए क्या है आपको I I T, sorry, I I T exam, JEE mains देना होगा, ठीक। अब बात की जाए रायपुर कृषि विश्वविद्यालय, इंदिरा कृषि विश्वविद्यालय से निजी कॉलेज कौन कौन से संबंधित, तो यहाँ पे भारतीय कृषि अभियांत्रिकी महाविद्यालय दुर्ग में है, एक और क्या है, एक है हमारा धनोरा रिसाली भिलाई में। तो ये दो कॉलेज है प्राइवेट कॉलेज जहाँ BTech in, in AGRICULTURE ENGINEERING होता है, तो आप यहाँ भी एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है। आगे आते हैं हम लोग प्री वेटरनरी टेस्ट PVT, ये किन के लिए होता है भाई? मत्स्य पालन या पशुपालन में आपको जाना है, उसमें अपना करियर बनाना है, तो आपको ये टेस्ट देना होगा, ठीक है। 12वीं के बाद क्या है, भौतिकी, रसायन और जीव विज्ञान से उत्तीर्ण हो तो आप क्या है इस टेस्ट में बैठने के लिए एलिजिबल हो, ठीक। छत्तीसगढ़ में अगर इसकी यूनिवर्सिटी की बात की जाए तो यह कौन सा है, दाऊ श्री वासुदेव चंद्राकर KAMDHENU UNIVERSITY। यह समझिए KAMDHENU UNIVERSITY किससे संबंधित है, पशुपालन और मत्स्य पालन से। तो इसके अंदर बात की जाए तो कोर्सेज डिफरेंट डिफरेंट कौन कौन से हैं भाई, या कॉलेज कौन कौन से हैं मेन KAMDHENU UNIVERSITY के अंतर्गत। एक आपका दुर्ग में है, दूसरा बिलासपुर में है, तीसरा रायपुर में है, चौथा कवर्धा में। ये 4 कॉलेज है जहां मत्स्य पालन या आपका पशुपालन संबंधित कोर्सेज कराए जाते हैं, ठीक। अगर KAMDHENU UNIVERSITY के अंदर अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज की बात करें तो कौन-कौन से होते हैं, bachelors of technology dairy technology, bachelors of veterinary science animal husbandry and bachelors of fishery science B F S C. ये सब 4 वर्षों के कोर्स होंगे और ये सब KAMDHENU UNIVERSITY के अंदर आते हैं। और 4 कॉलेज कौन से हैं मैंने ये बता दिया है, कहाँ कहाँ, दुर्ग, बिलासपुर, रायपुर और कवर्धा में ये कॉलेज है, ठीक। अब आते हैं PVPT। अगर आपको यहाँ इसमें पॉलिटेक्निक करना है, ठीक है, इंजीनियरिंग में ना जाके आपको पॉलिटेक्निक करना है, तो भाई आपको कौन सा देना होगा, PVPT एग्जाम। इसका भी एग्जाम डेट आ चुका है, ठीक है। ये भी क्या है, 2 जुलाई को ही संभावित है और इसका भी एग्जाम फॉर्म आपके PAT फॉर्म के साथ भरा जाएगा, ठीक। ये इसमें क्या है, diploma in animal husbandry courses करते हैं, ठीक।
अगर पॉलिटेक्निक कॉलेज की बात की जाए जो Kamdhenu UNIVERSITY से संबंधित है, तो ये कहाँ कहाँ स्थित है भाई? राजनांदगांव, महासमुंद, सूरजपुर, धमधा डिस्ट्रिक्ट में, तखतपुर बिलासपुर में, दुर्ग बेमेतरा दुर्ग डिस्ट्रिक्ट में और जगदलपुर। इतने जगह क्या है आपके पॉलिटेक्निक कॉलेज संबंधित है। पॉलिटेक्निक कॉलेज है किससे? वेटरनरी संबंधित, ठीक। अगर आपको पूछा जाए कि कृषि से, अगर आपने कृषि क्षेत्र से कोर्सेज किए डिग्री की, तो आप कौन-कौन से फील्ड में जा सकते हैं, है ना। तो भाई कौन-कौन से फील्ड होंगे जिस फील्ड में आप जा सकते हो? तो पहला क्या होगा, केंद्र राज्य के कृषि विभाग के अंतर्गत विभिन्न अधिकारी बन सकते हो। सरकारी गैर राज्य सरकारी संगठनों में क्षेत्र विकास कार्यक्रम चलते हैं, आप उसमें ऑफिसर की तरह अपॉइंट हो सकते हो। विभिन्न पदबीज उत्पादक, कीटनाशक उत्पादक, खाद्य उत्पादक कंपनियों में विविध पद पर आप जा सकते हो। खाद्य प्रसंस्करण संबंधी उद्योगों में विभिन्न पद पर, विभिन्न सरकारी निजी बैंकों, बीमा कंपनियों में भी प्रबंधक या सुपरवाइजर के तौर पे आप क्या है आपने करियर बना सकते हो। तो ये सब क्या है आपके, जब आप क्या है AGRICULTURE से आप जाते हैं तो ये क्या है डिफरेंट क्या है आपके आ, करियर होंगे जो आपको आफ्टर कोर्सेज आपको मिल सकते हैं, ठीक। इसके अलावा AGRICULTURE के अलावा BIOLOGY सेक्टर में देखें तो जिनके बारे में मैं आगे आने वाले वीडियो में बात करूंगी, तो क्या है एक फिजिशियन डॉक्टर, जिसके लिए क्या आपको एमबीबीएस नीट की एग्जाम प्रिपरेशन करनी होगी, दंत चिकित्सा, डेंटिस्ट, आयुर्वेदा, ये क्या है हमारे डिफरेंट डॉक्टरी लाइन के क्या है डिफरेंट विंग्स हैं। आप डेंटिस्ट बन सकते हो, आयुर्वेदिक डॉक्टर बन सकते हो, फिजियोथेरेपिस्ट बन सकते हो। तो ये सब क्या है हमारे अलग-अलग BIOLOGY से फील्ड है, ठीक है। फूड साइंस के बारे में मैंने बता दिया था। नर्स, आप नर्सिंग कॉलेज, क्योंकि हमारे छत्तीसगढ़ में बहुत ज़्यादा नर्सिंग कॉलेज है, तो आपको लगता है नर्सिंग, तो उसकी भी अब एग्जाम डेट आ चुकी है, आप सी जी एफ एम के साइट पे जाके देख सकते हैं। फार्मेसी, आपको अगर दवाइयों के साथ अच्छा लगता है या लगता है कि आपको खुद का मेडिकल डालना है, या आपको फार्मेसी में दवाइयों के साथ और केमिकल चीज़ें बहुत अच्छी लगता है, आप फार्मेसी डिपार्टमेंट में जा सकते हो। इसके अलावा biochemistry, biotechnology, medical laboratory technician, lab technician course कर सकते हो। ये क्या है 1 से 2 वर्षों का होता है, डिप्लोमा 6 महीने का भी होता है। तो आपको अब तक लगता है कि लैब में कहीं जाके काम किया जा सकता है, ये छोटे-छोटे लैब्स बहुत सारे होते हैं, उसमें एज अ टेस्टिंग करके जा सकता है। तो क्या है आप लैब टेक्नीशियन के रूप में भी ज्वाइन कर सकते हो, ठीक। इसके अलावा अगर CAREER OPTION IN BIOLOGY देखें डिफरेंट विंग्स के कि जो और ऑप्शंस क्या हो सकते हैं, तो आप क्या है जेनेटिक्स में microbiology, physiology, environmental science, biochemistry, homeopathy doctor, physiotherapy, ये सब भी CAREER OPTION है। तो बेटा कहीं 1 2 3 4 नहीं है, हमारे पास बहुत CAREER OPTIONS है। तो आपको अपने सोच समझ के आपकी अफोर्डेबिलिटी कितनी है, आपके पेरेंट्स कितना खर्च कर सकते हैं आपकी पढ़ाई में, आपके किस क्षेत्र में जाके पढ़ना चाहते हैं, आप अपने आप को 2 साल बाद, 5 साल बाद और अगले 10 साल बाद कहाँ देखना चाहते हैं, उसके अनुसार करियर डिसाइड करें और फिर अपने कोर्सेज को परस्यू करें, ठीक है बेटा। तो इसे हम क्या करते हैं करियर प्लानिंग, ठीक है।
और अगर आप Abhipsa क्लासेस से जुड़ते हैं तो आपको इससे रिलेटेड मैं आपको बीच बीच में career Counseling करते जाऊंगी। आपसे को जो भी चीज़ें प्रॉब्लम हो रही हैं मैं उसके बारे में बताते चलूँगी कि कैसे कोर्स लेना है, क्या चीज़ें करी जानी चाहिए, है ना। और Abhipsa में हमारी क्लासेस स्टार्ट हो चुकी है 9वीं से 10वीं, जो मैंने आपको बताया हुआ था पिछली वीडियोज़ में कि आपको यहाँ सभी 9वीं से 12वीं हिंदी मीडियम की क्लासेस स्टार्ट हो चुकी हैं। 9वीं 10वीं की आपको गणित, सामाजिक विज्ञान, विज्ञान की क्लासेस मिलेंगी, इंग्लिश की क्लासेस मिलेंगी। 11वीं 12वीं में अभी साइंस बैकग्राउंड की क्लासेस मिल रही हैं, जहां गणित, जीव विज्ञान, भौतिकी, रसायन, इन सब की मिलेंगी। स्पेशल आपको जिससे इंग्लिश से डर लगता है उसकी क्लासेस भी मिलेंगी। और हम क्या है एक मेगा टेस्ट ऑर्गेनाइज कर रहे हैं 1 जून को, जो छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा एग्जाम होने वाला है छत्तीसगढ़ के बच्चों के लिए, जहां आपको एक्साइटिंग गिफ्ट मिलेंगे, जिसकी अनाउंसमेंट हम जल्दी ही करने वाले हैं। तो बच्चों, आपको लगता है कि अपनी पढ़ाई को और अच्छा किया जा सकता है या एक कुछ नया सीखा जा सकता है, या मैं जितने सारे एग्जाम्स के बारे में बता रही हूँ उसकी प्रिपरेशन आप 10वीं 11वीं से ही करना चाहते हैं, तो ये Abhipsa एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां आपको स्कूली तैयारी के साथ ये आने वाली कल की परीक्षा की भी तैयारी कराते चलेगा। तो बच्चों, आपको जिस भी तरीके से जानकारी चाहिए तो आप नीचे दिए नंबर पर कॉल कर सकते हो। नीचे दिए हुए हमारा Abhipsa ऐप का लिंक दिया है, आप डाउनलोड करें, वहाँ जाके एक फ्री डेमो क्लासेस ले लें। कुछ अगर डाउट्स है तो हमको कॉल करके पूछ सकते हो, या कुछ भी क्वेरीज है, चाहे career रिलेटेड, क्लास रिलेटेड, तो आप हमारे दिए, दिए हुए नंबर पर कॉल करके हमसे पूछ सकते हो। तो बच्चों, फिर मिलते हैं हम अपने career पाथ की नेक्स्ट सीरीज में, जिसमें हम बायोलॉजी और कॉमर्स रिलेटेड बात करेंगे। तब तक आप इसको और खोजते रहिए, अपने फ्रेंड्स को इसको लाइक भेजिए, लाइक करो, सब्सक्राइब करो, और अपने हमारे जो इस वीडियो को है अगर आपको उपयोगी लगता है तो अपने फ्रेंड्स तक शेयर करो।